प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कही जा रही है वहीं उसके उलट भाजपा के जिलाद्व्यक्ष और उनके कारेकरताओं के द्वारा ही इस अभियान को पलिता लगाया जा रहा है दरसल ये वाकिय उस वक्त का है जब बिलारी ब्लोक प्रमुक्ष के उपचुनाओं में भाजपा जिलाद्व्यक्ष अपने प्रत्याशी के साथ नामांकन कराने के लिए पहुँचे थे सबसे पहले तो जिलाद्व्यक्ष ने ही धारा 144 का उलंगन करते हुए SDM कोर्ट में असलहों की नुमाईश की तो वहीं SDM कोर्ट में भी असलहे दे कर दाखिल हो गए इस दोरान पुलिस कर्मियों से भी धक्का मुक्की हुई जिसमें एक पुलिस कर्मी की नेम प्लेट तक वर्दी से हट गई उसके बाद प्लास्टिक मुक्त भारत बनाने वाले अभियान को भाजपा नेताओं ने खुद ही पलीता लगा दिया और जमकर इस अभियान की जिया उनाई जब भाजपा के जिलाद्यक्ष राजपाल चौहान से इस दौरान पुछा गया तो उन्हों ने इस से अन्भिग्यता जताई तो वहीं SDM बिलारी ने भी इस मामले में कोई जानकारी नहीं होना बताया इस अब पॉलो तुनी वाया है और आप यह ग्राश इस्तामाल किया रहा है आपकी सरकार प्रेंड लगा रही है आप उससा इस्तेमाल बरावर कर रहे हैं उसमें जाटे नहीं तो कब तक धियां रखा जागा मोदी जी तो बरावर कहते जारें स्वक्सभार परज़ाई कि सकन में बीजेपी कारे करता है और ढोलवाजे के साथ जो है जलूस निकालना क्या कहना है यह आपके माध्यम से मेरे अभी संग्यान में आया है इसकी जानकारी करूंगा कि क्या इसके लिए कोई पूर में परिमिशन ली गई थी एंधा नहीं तो दम सारी ही नियमता लेधी आंच के लगली पूराबर यह जगतार जूटें बरावर यह बजवी कर्यकरता गिलास में पानी पिरा आ है और पलेधीन में सामाने रहा है यह इसमें क्या गएई मैं देख ज़िए पर चारावाई पर जाज कर वाओंगा पी जाज के बाद भी होगा में यह एमिट